ये छोटा बच्चा है कानव देड़ साल का और ये अमित माता जी है कनव जब पैदा हुए थे तो उनको एक जनेटिक डिसॉर्डर था इस जनेटिक डिसॉर्डर की वज़े से वो उनके पैरों में बिल्कुल जान नी थी स्ट्रेंथ नी थी पैर काम नी करते थे और धिरे धिरे वो जो बिमारी है वो उपर शरीर पे जाने लग गई इनका धिरे धिरे अप्डॉमन भी जो है वो भी लाइफ लेस ओने लग गया बैठने में दिक्कत होने लग गई जब इन्होंने खूब सारे टेस्ट चारों तरफ कराये तो पता चला कि इनको जनेक्टिटिक डिसॉडर है और अगर 24 महीने के अंदर इलाज नहीं कराया गया तो धीरे धीरे ये बिमारी उपर चली जाएगी लंग्स भी काम करना बन कर देंगे और इनके लिए जान के लिए खत्रा हो सकता है तो इन्होंने चारों तरफ पता किया तो पता चला कि इसकी एक ही दवाई है एक इंजेक्शन है जो कि अमरीका से आएगा और वो साड़े सतरा करोड रुपए का इंजेक्शन है क्योंकि यह रेर डीजीज है इनका पतारा है कि पूरे देश में अभी तक ऐसे नौ केस भारत देश में अभी तक ऐसे नौ केस हुए हैं टोटल और दिल्ली में यह पहला केस है तो इन्हों सतरा साड़े सतरा करोड की मेडिसन यह बिचारे कैसे मिडल क्लास फैमिली कहां से साड़े सतरा करोड लाएगी तब इन्होंने हमारे MP संजीव अरोडा जी से संपर्क किया जो आम आत्मी पार्टी के राज्यसभा के MP हैं संजीव अरोडा जी बहुत सारे चैरिटेबल काम करते हैं इनकी कई सारी एंजियोज हैं और उन एंजियोज के थुरू ये लोगों के लिए मदद करते हैं चैरिटी करते हैं तो इन्होंने क्राउड सोर्स फंडिंग करके लोगों से अपील की और कहा कि कनव को बचाने के लिए आप लोग पैसा दीजिए डोनेशन दीजिए बहुत लोगों ने डोनेट किया इस देश के अंदर अच्छे दिलवालों की दानवीरों की कोई कमी नहीं है बहुत लोग सामने आए कुछ लोगों ने संजीव अरोडा जी से प्रश्न पूछा कि एक बच्चे के लिए आप इतना पैसा कैसे खर्च कर सकते हो तो उन्होंने का कि आपके लिए एक बच्चा हो सकता है उनके माबाप से पूछ के देखो माबाप के लिए तो वो बेश कीमती बच्चा है तो किसी तरह से इनको सब तरफ से मदद मिली बहुत सारे सेलिबरिटीज ने इनको मदद की मैं उन सारे सेलिब्रिटीज का शुक्रियादा करना चाता हूँ इन्होंने सभी पार्टीज के MPs से मदद ली और कई पार्टीज के दूसरे MPs ने भी मदद की उनका भी हम शुक्रियादा करना चाते हैं और खासकर पंजाब केसरी अख़बार वालों ने बड़े discounted price पे full page advertisements इस बच्चे के donation raise करने के लिए अभिनाश चोपड़ा जी ने चापे उनका भी हम शुक्रियादा करना चाते हैं और finally साड़े दस करोड रुपे कट्थे हुए फिर उन्होंने company को phone किया कि भई साड़े सतरा करोड का है हमारे पास साड़े दस करोड आ गए अब इंजेक्शन दे दो तो company वालों ने भी सायोग किया तो उन्होंने साड़े दस करोड रुपे में वह साड़े सतरा करोड का injection बेज दिया हम company का भी शुक्रियादा करना चाते हैं और केंदर सरकार ने उसके ऊपर से important duty हटा दी तो हम केंदर सरकार का भी शुक्रियादा करना चाते हैं अभी बता रहे हैं कि उसकी वज़े से काफी हीbracht हाथ काम कर रहे थे आँ Ready Lifeline कर रहे हैं और हम देखरे हाथ काम कर रहे हैं फैरों में भी इंप्रूमेंट आने लगी है बच्चे के, मैं भगवान से प्राफ्षना करता हूँ, इसको लंबी आयू दे और भगवान इसको खूब खुशाली जिंदगी दे और इसके माबाब को सभी किसम की खुशना करता हूँ